आज के CA Students की स्ट्रगल की बात करें तो भाई टेंशन ऐसे ही बढ़ जाती है। दो वीडियो पहले मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि जो भी मैं बोलूंगा वो सच बोलूंगा, चाहे लोगों को पसंद आए या ना आए। एंड इस वीडियो से भी CA Students को तो समझ में आएगी बात, लेकिन बाकी लोगों को शायद बात अच्छी ना लगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं पॉइंट करना चाहता हूं जो CA Students की स्ट्रगल है, not because of their fault but because of the inefficiencies of the others. चाहे वो रूल्स एंड रेगुलेशंस हो, चाहे वो फैमिली सिचुएशन हो, चाहे फियर ऑफ मिसिंग आउट हो, थोड़ी थोड़ी जगह CA Students की भी गलती रह सकती है, लेकिन अननेसेसरीली जो आप पर प्रेशर बन रहा है एंड इसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है। I want to talk about it and I want you to listen. अगर आपको लगता है कि मैं सही बात कर रहा हूं, रिलेटेबल है, थोड़े सोल्यूशन भी देने की ट्राई करूंगा मैं प्रॉब्लम्स की। आप भी अपना कमेंट करके प्रॉब्लम्स बताइएगा। एंड उसके साथ I also request कि शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि आप ही अपनी बात नहीं रखोगे तो मैं कितनी अपनी बात रख लूंगा, कुछ भी नहीं होगा, कोई सुनेगा भी नहीं। It is not with an idea of making वो कुछ चेंज हो जाएगा, रेवोल्यूशन हो जाएगा, but at least you should know that somebody is there who is thinking about it and so should you. आज अगर हम CA Students की प्रॉब्लम्स की बात करें तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स है। पहले तो एग्जाम में पास परसेंटेज कितना होगा, पास होंगे या नहीं, कम परसेंटेज होगा तो अटेम्प्ट ज्यादा लगेंगे, टाइम वेस्ट होगा, ज्यादा पास हो गए तो पता नहीं वो दिल्ली में या कहीं का वायरल क्लिप्स देख रहा था मैं कैंपस प्लेसमेंट का, वहां पर लड़ाइयां चल रही है, भीड़ लगी हुई है, एकदम लोग जाम पैक करके रखे हैं उसको, जॉब्स ठीक से मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मिलेगी तो पांच छह लाख की ही मिलनी है, तो फिर इतना एफर्ट करके क्या मतलब होगा। दो अटेम्प्ट तीन अटेम्प्ट से ज्यादा लग गए तो फिर नौकरी नहीं मिलेगी, नौकरी मिलेगी तो प्रेशर कितना रहेगा वर्क पे, फियर ऑफ मिसिंग आउट है, सोशल मीडिया पे हम हुक्ड है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की टेंशन है, घर वालों का प्रेशर आ रहा है कि शादी करो या कमाओ या फिर कुछ तो और करो, बहुत सारे प्रेशर है। आर्टिकलशिप का तो अलग ही दुख चल रहा है, थोड़े से पैसे बढ़ाए हैं लेकिन फिर वहां पर अलग प्रेशर है, अपनी जवानी तो गई, कॉलेज जा नहीं पा रहे हैं। इतनी सारी चैलेंजेस, इतने सारे प्रॉब्लम्स के बीच से CA स्टूडेंट निकल रहा है। मैं ये नहीं बोल रहा कि सीए कोर्स में ही सिर्फ एक लौता ऐसा कोर्स है जिसमें प्रॉब्लम है, नहीं, बाकी कोर्सेज में भी अपने चैलेंजेस होंगे, बाकी कोर्सेज में भी अपने डिफिकल्टीज होगी। CA is a very difficult course, everybody knows it, but then there are some things which perhaps could have been or should be managed in a better way, जिससे कि उतनी ज्यादा आप लोगों को परेशानी ना हो, उतनी ज्यादा आप लोगों को टेंशन ना हो। As an elder brother, I just want to put it in front of you and also guide you. आज आप देखोगे ठीक से मेंटर नहीं मिलते, आज आप देखोगे अपनी कम्युनिकेशन स्किल जीरो होके रखी है, जॉब इंटरव्यू अभी वो बीस हजार लोगों में से अपने को नंबर वन आना है या सौ वैकेंसीज है, उसमें अगर अपने को जॉब मिलना है तो कैसे खुद को प्रिपेयर करें। Through this channel I will try to always help you. Subscribe करके लाइक बटन दबा दीजिएगा एंड आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा।
सबसे पहली जो प्रॉब्लम चालू होती है, आपने फाउंडेशन क्लियर कर ली, इंटरमीडिएट आपने चलो कैसे भी क्लियर कर लिया, वहां तक उतनी चैलेंज नहीं है, उतना टेंशन नहीं है, आप पढ़ाई करते रहते हो कंटिन्यूसली। उसके बाद आती है आर्टिकलशिप की परेशानी कि मिड साइज फर्म में करें या बिग फोर में, बिग फोर में करें या स्मॉल फर्म में करें। देखो इसका सोल्यूशन है, स्मॉल फर्म में तो बिल्कुल मत करना, you will not get any experience, कोई एक्सपोजर नहीं मिलेगा। यहाँ पर आईसीएआई को एक तो मैं तारीफ करना चाहूंगा कि थैंकफुली उन्होंने जो आर्टिकलशिप का पीरियड है उसको रिड्यूस कर दिया है, रिड्यूस करके उसको कम से कम बेरेबल बना दिया है कि चलो भाई तीन तीन साढ़े तीन तीन साल हमको अटका नहीं रहना पड़ेगा वहां पर, दो साल में खत्म हो जाएगी कहानी। एंड अगर आपको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करना है तो एक साल में आप आर्टिकलशिप कंप्लीट कर लोगे। हालांकि I feel दो साल आर्टिकलशिप करो, लेकिन एक अच्छी फर्म से करो, चाहे वो मिड साइज हो चाहे वो बिग फोर ऑर्गेनाइजेशन हो, you should choose a good firm, क्योंकि ये आपका बेस बन जाती है for your future. Now another problem over here is ये दो साल का आपका वर्क एक्स काउंट नहीं होता, work experience. आप दो साल काम कर रहे हो लाइक एनी अदर पर्सन, लेकिन ये आप पोस्ट क्वालिफिकेशन आपका work experience जीरो से ही स्टार्ट होगा। क्यों क्यों स्टार्ट होगा? कम से कम कुछ तो आप क्रेडिट दो, कुछ तो आप एक्स्ट्रा उसको पुश करो कि भाई दो साल अगर बंदे ने आर्टिकलशिप की है तो अगर वो उसका नॉलेज मीट होता है, interview में रिक्वायरमेंट्स मीट होती है, तो ये पोजीशन उसकी रहनी चाहिए। जैसे अगर आप बिग फोर से आर्टिकलशिप करके दूसरे बिग फोर में अप्लाई करते हो तो वो लोग आपको एक स्किप लेवल प्रमोट ऑलरेडी करके ही लेते हैं by default. That is useful, that is something. आपका जो तीन साल का आपने दो साल का इन्वेस्टमेंट किया है वो यूज आ रहा है, नहीं तो फिर वो दो साल ठीक है नॉलेज आपको मिल रही है, उसकी वजह से जॉब आपको मिल रही है, बट दो साल काम तो किया है ना, why not count that as work experience? I don't know, अगर आप लोगों को कोई जेन्युइन रीजन मालूम है कि क्यों इसको वर्क एक्स काउंट नहीं करते तो नीचे कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। बट I strongly feel कि वर्क एक्स कुछ ठीक है, maybe not two years of work experience, but कुछ क्रेडिट्स या कुछ डिफरेंशिएटर होना चाहिए कि बंदे ने दो साल काम किया, उसकी एक्सपर्टीज नॉलेज है तो उसको बेनिफिट मिलना चाहिए। तब तो क्या है, स्टूडेंट जो है वो डमी आर्टिकलशिप भी नहीं करेंगे, वो जेन्युइन आर्टिकलशिप करेंगे ताकि उनको ये एडवांटेज मिले। ये हो गई आपकी आर्टिकलशिप की बात। आर्टिकलशिप लग जाती है, देखो I think the institute as per institute rule seven hours का मैंडेट है, if I am not wrong, कि सात घंटे से ज्यादा an article should not be made to work. ठीक है, we know during peak hours, peak season, difficult times आपको थोड़ा ज्यादा स्ट्रेच करना पड़ता है, सैटरडे संडे भी स्ट्रेच करना पड़ता है, once in a while it is okay. जब मंथ क्लोजिंग या मंथ क्लोजिंग नहीं, quarter closing, year closing, September audits या आपका टैक्स ऑडिट्स, रिटर्न फाइलिंग, ये चार पांच क्रिटिकल पॉकेट जो है उसमें समझ में आता है कि एक दो हफ्ते आपने हार्ड वर्क कर लिया, सात सात आठ आठ घंटे, दस दस घंटे, बारह बारह घंटे भी लगा लिए। लेकिन in normal course of office अगर आपको सात घंटे से ऊपर लगने के लिए बोल रहे हैं तो I think it is not fair. पैसे तो उतने ही मिलेंगे, काम आपको पूरा करना पड़ेगा, टाइम भी आपको एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, आपकी स्टडीज इंपैक्ट होगी। तो I think you should be very clear with your article principal जो है कि सर मैं काम जब करना है तब कर दूंगा, लेकिन या योर मैनेजर, मैं काम जब करना है you don't worry, I will finish the work, but 7 hours का एक बाउंड्री है, 7 का 8 होता है, all right fine, but let's not make it a habit कि रोज 10-10 12-12 घंटे चल रहे हैं। You will have to somewhere stand up for yourself very politely, don't fight, but stand up for yourself very politely. Articleship की बात यहां पर खत्म हो गई। अब आ जाती है आपके पढ़ाई की बात, जो डिस्ट्रैक्शंस हो रहे हैं, हजारों डिस्ट्रैक्शंस हो रहे हैं। इनमें से सबसे प्रॉब्लमेटिक डिस्ट्रैक्शन क्या है? एक तो सेलफोन का डिस्ट्रैक्शन है, इंस्टाग्राम खोल लिया, स्क्रॉल करते रहे, यूजलेसली स्क्रॉल कर रहे हैं। चालू करना था कुछ वीडियो से, लेकिन जा रहे हैं हम और कुछ वीडियो के ऊपर, एंड फिर वो 2 घंटे कब निकल गए पता नहीं। ये तो आपकी के कंट्रोल में है ना। वो ऐप वैप डाउनलोड करो, टाइमर वाले जो नोटिफिकेशन देगा कि 20 मिनट्स हो गए हैं, now you should leave your phone, and tell yourself कि भाई क्या कर रहा है, फ्यूचर खराब होगा मेरा, चुपचाप फोन रख दे। फोन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आ जाएगा जिंदगी में आगे, टेंशन मत लो, आप दिन भर देख लेना फिर सीए बनने के बाद। लेकिन अभी it's important that you leave your phone completely, no distraction while you are studying. Structure your studies properly. मैं टाइम टेबल्स, गाइडेंस वीडियोस डालते रहूंगा, but structure your studies in a way कि भाई आपको पता रहे फाइनल्स का अटेम्प्ट देने वाले हैं तो एक साल पहले या वन एंड हाफ ईयर से पहले हम थोड़ी क्लासेस ले लेते हैं उन सब्जेक्ट्स की जिनके ज्यादा चेंजेस नहीं होते, जहां पर सिलेबस सेम रहता है। क्लासेस चालू की, प्रैक्टिस की। लास्ट के 6 महीने के लिए सब मत छोड़ना, लास्ट के 6 महीने के लिए रिवीजन छोड़ना ताकि आप एक अटेम्प्ट में निकल पाओ। Extremely important, be very clear, be very pragmatic over here. Articleship धीरे धीरे आप वही 7 घंटे करोगे तो आप क्लासेस ले पाओगे, क्लासेस के साथ थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करो। 1.5 साल पहले या 1.25 इयर्स पहले स्टार्ट करोगे, you will be in a very good situation. अब तो 6 ही पेपर रह गए हैं। उसके अलावा आती है फैमिली की प्रॉब्लम्स। देखो किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होती है, that is very important, and उसके लिए it's even more important that you become a chartered accountant very quickly if you are not financially stable and सब कोई आप पर ही उम्मीदें टिकाकर बैठे हैं। नेक्स्ट आती है आपकी शादी की problem, for women and for men, दोनों के लिए आजकल सेम है। 24-25 साल में होते हैं, most of the parents will tell नहीं शादी करो शादी करो शादी करो, आप, अ, अगर क्लियर नहीं कर रहे हो तो भी शादी करना आपको पड़ेगा। अगर आपको लगता है it is too early and you want another attempt और two, sincerely if you want, talk to them, tell them कि नहीं मेरे को एक और अटेम्प्ट दे दो, दो और अटेम्प्ट दे दो, उसके बाद जो आप बोलोगे मैं कर लूंगा या कर लूंगी। You will have to talk to them because once you are married it becomes very difficult. वो 6-8 महीने एक साल का पीरियड चले जाता है, फिर if even after marriage if you try attempting, वो coming back to form, syllabus change हो जाएगा, it all becomes very difficult. You have to sit down with your parents and explain them. If they are not understanding, beg them. आपके ही पेरेंट्स है, ईगो पे मत लेना, प्लीज बोलो कि मेरे को एक अटेम्प्ट और दे दो, मैं सिंसियरली मेहनत करके एग्जाम दूंगा इस बार, नहीं हुआ तो फिर अपन देखेंगे, लेकिन इस बार मुझे एग्जाम देने दो, मुझे पढ़ने दो, I want to complete my CA exams और I want to do my job. That is going to be extremely important and critical for you to speak with them to solve this particular problem. अब थर्ड प्रॉब्लम आ जाती है आपकी क्लियर होने के बाद जॉब मार्केट की। I, I have, I am yet to read पूरा जो प्लेसमेंट्स का ये बार स्टेटिस्टिक्स आएंगे, बट वो एक दो क्लिप्स देख के जो भीड़ देखी है मैंने, बाप रे, it was very Very painful to see CA student struggle like that. And उसके लिए क्या है, देखो अभी जो कंपटीशन है सो है, ज्यादा लोग क्लियर होंगे, जॉब्स है मार्केट में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए, लेकिन फिर वो डिमांड सप्लाई की बात तो आ ही जाती है। अभी ज्यादा सप्लाई हो गई है तो दूसरे लोग बोल रहे हैं अरे इतनी, इतनी सप्लाई क्यों की है, रिजल्ट कम करना था। रिजल्ट कम कर देगा तो इंस्टीट्यूट को बोलोगे इंस्टीट्यूट तो पास ही नहीं कर। दोनों तरफ से आप इंस्टीट्यूट को फंसा रहे हो, which I don't think is fair. अब कहीं ना कहीं ठीक है, I also think 20% या जितना भी ये बार रिजल्ट आया था it was very very high. 10 to 12% का जो एक था वो ठीक था। आप टफ पेपर्स बनाओ कि 10 से 12% स्टूडेंट जो अच्छे से पा-, पा-, पढ़े हैं, अच्छी आर्टिकलशिप की है, वो क्लियर करें, एंड then आपको जॉब्स भी मिल जाती है मार्केट में। So I think it was yes, there were a lot of people who cleared this time. अब ठीक है, once in a while you need that result also to push the old stock out and get the fresh ones in, so that जो अब नए आ रहे हैं आप एंट्री बैरियर्स लगा दो। <clears throat> जैसे शायद अभी किया है उन्होंने, फाउंडेशन का रिजल्ट काफी खराब हुआ था क्योंकि एंट्री बैरियर्स लगा दिए गए हैं। एंड अगर आप फाउंडेशन लेवल पे दो बार फेल हो जाते हो उसके बाद I don't think you should try for entering the course, you should not waste time, you should do something else utmost sincerely, that is my advice. उसके अलावा जॉब देखो, अगर आपको चाहिए कंपटीशन में तो दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो आपको अपनी पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स पे, कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करना पड़ेगा, और एक जॉब इंटरव्यू प्रिपरेशन करना पड़ेगा। दोनों ही हमारी थोड़ी डामाडोल रहती है CA Students की। मैंने दो कोर्सेज बनाए थे इसी के ऊपर, एक तो master the art of public speaking and presentation and how to crack job interview. दोनों की लिंक्स नीचे आपको हर बार डिस्क्रिप्शन में मिली जाती है। If you wish you can enrol for it. I think दोनों मिला के 1500-2000 बच्चे शायद कर लिए होंगे, I don't know the exact count, but then they have been benefited so massively. मुझे कितने सारे मैसेजेस आते हैं कि सर आपका कोर्स लिया था, I am speaking so confidently, मुझे पता चल गया कि कैसे बात करना है। Frequently asked questions job interview में, where do you see yourself after 5 years, what do you want to do in life, why do you want to join this company, why should we hire you, all of these 10-12 common questions, उसके टेम्पलेट के आंसर्स बना के दिए मैंने, जिससे कि आप लोगों को हेल्प मिलेगी टू क्रैक द कोर्स। उसके अलावा फॉर CA Students भी एक कोर्स मैंने अभी प्री लॉन्च किया है एंड अभी उसके वीडियोस में डालना चालू करूंगा, अभी तक इंट्रोडक्शन वीडियो डाला है, how to crack CA exams, जिससे कि आपकी mental, physical and preparation skills ठीक हो सके। उसकी भी कोर्स प्री लॉन्च हो गई है at a discounted rate, and उसके बाद I will be increasing the rate, but that also you can see the link in description. So some of these courses might help you. See, at the end of the day, अब आप सब कुछ सीए कोर्स पे तो नहीं छोड़ सकते। आप ये तो नहीं बोल सकते कि भाई सीए कोर्स ही हमारा सब कुछ कर देगा। सीए वाले क्लियर है, हम आपको अकाउंट सिखाएंगे, ऑडिट सिखाएंगे, लॉ सिखाएंगे, लॉ नहीं टैक्स सिखाएंगे, ये हमारे तीन फोकस सब्जेक्ट्स है, बाकी सब एंसिलरी सब्जेक्ट्स है। अब कम्युनिकेशन सीखना है, प्रेजेंटेशन सीखना है, वो सब आप सीखिए। ये एमबीए कोर्स नहीं है जहां पर आपको रोज डिबेट होंगे, रोज डिस्कशंस होंगे, रोज पेपर प्रेजेंटेशंस होंगे, वो नहीं है। आपको वॉलंटरली करना पड़ेगा। आप अपने ऑफिस में करो वॉलंटरी, या फिर आप एसआईआरसी या कोई भी जो ये स्टूडेंट्स एसोसिएशंस होते हैं, विकासा, सिकासा जो भी है, वो सब आप ज्वाइन करो and try to Participate over there, try to evolve yourself into a better student. Problems बहुत सारी है, सॉल्यूशंस भी ढूंढनी ही पड़ेगी। अब उसके अलावा देखिए जो वर्किंग आवर्स का भी रिसेंटली केस हुआ है एना सेबेस्टियन के साथ, वेरी अनफॉर्चुनेट। उसके ऊपर तो मैं एक वीडियो भी बनाया था बिग फोर वर्किंग कल्चर के ऊपर। कहीं ना कहीं अपने को भी पुश करना पड़ेगा। We will, we can not expect employers to be साधु संत की हो हम सब अच्छा ही देख लेंगे तुम्हारा। बहुत कम मिलते हैं, बहुत मुश्किल से मिलते हैं, उनको पैसे से मतलब होता है। अपने को अपना हेल्थ ध्यान रखना पड़ेगा। If you can not work you will have to say a no, as simple, that's the only solution. और कोई सोल्यूशन नहीं है कि you wait to fall ill, आप अपना हेल्थ खराब कर लो। In extreme cases like what happened to Anna, so unfortunate, वो हो जाए। We can not wait for that. Tell no, that's it. क्या होगा? पांच परसेंट बोनस कम मिलेगा, दस परसेंट बोनस कम मिलेगा, प्रमोशन एक साल लेट मिलेगा, हेल्थ तो रहेगा कम से कम। As important, as simple as that. पढ़ाई करते रहो, फोकस रखो। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत सारे रिलेशनशिप आपकी जिंदगी में आएंगे जाएंगे। You have to let go, you have to be smarter than that, as simple as that. आप अपने हाथ में अपनी फ्यूचर लो, आप अपने हाथ में अपना काम लो एंड फोकस। कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी चैलेंजेस हो, मैं आपको गाइडेंस करता रहूंगा, देता रहूंगा। मेरा वन ऑन वन मेंटरशिप भी चलता है, उसके भी डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ही छोड़ दूंगा। If you want to speak with me on a call then also you can do that. अगर कोई चैलेंजेस हैं and you want some personalised solution, नहीं तो ऐसे फ्री वीडियोस आते ही रहेंगे and you will definitely benefit out of all of them. और कोई क्वेरीज हो, क्वेश्चंस हो, प्रॉब्लम्स हो, चैलेंजेस हो, नीचे कमेंट में बताओ, उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे, बेधड़क वीडियो बनाएंगे, धड़ल्ले से वीडियो बनाएंगे। आर्टिकलशिप के प्रिंसिपल से नहीं डरेंगे, आईसीएआई के किसी से नहीं डरेंगे, जो गलत है वो गलत बुलाएंगे। पेपर करेक्शन का भी एक प्रॉब्लम है, लेकिन उसके ऊपर तो मैं बहुत वीडियोस बना चुका हूँ और भी बनाता रहूंगा, बाकी प्रॉब्लम से भी अपन चर्चा करते रहेंगे। और कोई पॉइंट्स है तो मुझे बता दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, सब कुछ आपको मिल जाएगा। Thank you so much for watching.